बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं Muhammad Arham और आप देख रहे हैं base academy. Second year mathematics में आज हम exercise 3.8 स्टार्ट कर रहे हैं। तो इस लेक्चर में हम इसका क्वेश्चन नंबर वन के कुछ पार्ट्स देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन में कहता है check that each of the following equations written against the differential equations is its solution. यानी हमें दो इक्वेशंस प्रोवाइड किए हैं उसने और कहता है ये जो पहली मैंने आपको डिफरेंशियल इक्वेशन दी है उसके अगेंस्ट जो दूसरी इक्वेशन लिखी है प्रूव करो कि ये उसका सोल्यूशन है। तो क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड पार्ट है हमारे पास, question number one second part. इसमें कहता है x square two y plus one, x square into two y plus one into d y by d x, d y by d x minus one equals to zero. और जो दूसरी इक्वेशन दी है वो है y square plus y, y square plus y equals to c minus x, c minus one over x, sorry. हाँ जी, हमने ये प्रूव करना है कि ये जो इक्वेशन है ये डिफरेंशियल इक्वेशन है क्योंकि इसके अंदर डिफरेंशियल इन्वॉल्व है ये, और ये जो इक्वेशन है ये इसका सोल्यूशन है, यानी इस डिफरेंशियल इक्वेशन का ये सोल्यूशन है, ये हमें प्रूव करना है। तो इसके दो मेथड्स हैं, हम इसे बाय integration और बाय डेरिवेटिव्स कर सकते हैं। तो हम इसको पहले integration से करते हैं जी, तो उसके लिए फिर डिफरेंशियल इक्वेशन को कंसीडर करेंगे। कंसीडरिंग डिफरेंशियल इक्वेशन वो है हमारे पास x square into two y plus one d y over d x minus one equals to zero. अब इस तरह की जो डिफरेंशियल इक्वेशंस हम सॉल्व करेंगे उसमें आपने ये करना है कि जो x वेरिएबल्स हैं वो एक साइड पे करेंगे और जिसमें y वेरिएबल्स हैं वो आप एक साइड पे करेंगे, और dx और dy हमेशा न्यूमरेटर में लिखेंगे। तो ये अब माइनस वन अगर उस तरफ चला जाए तो ये होगा x square into two y plus one d y by d x equals to one. तो ये डी एक्स इधर डिवाइड हो रहा है, इसे मैं इस तरफ ले जाता हूँ तो ये बन जाएगा two y plus one into d y equals to d x, और ये एक्स स्क्वायर इधर मल्टीप्लाई हो रहा है तो इसका मतलब ये इधर आकर डिवाइड हो जाएगा। तो ये हमने इस तरह की जो इक्वेशंस होती हैं जिसमें x और y को हम सेपरेट कर सकते हैं, सेपरेबल इक्वेशंस कहलाती हैं, सेपरेबल डिफरेंशियल इक्वेशंस। तो हमने क्या किया, x और y को सेपरेट कर लिया। अब आप इस पे अप्लाई करो integration, applying Integration. तो integration जब आप अप्लाई करते हो तो ये बनेगा फिर two y plus one into d y equals to one over x square into d x. तो जब इसकी integration करेंगे तो सेपरेट हो जाएगी दोनों की, तो two into y d y plus d y equals to, ये भी इसी तरह से x raise to power minus two d x. Y की integration y square over two है तो ये बनेगा two y square over two plus d y की integration y equals to x raise to power minus two की integration पार में एक ऐड करना है और उसी से डिवाइड करना है। और जिस तरफ हमारे पास जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा उसमें हम क्या करेंगे, सी एक कांस्टेंट ऐड कर देंगे जी। तो नेक्स्ट स्टेप में ये टू से ये टू कैंसिल, तो जस्ट वाई स्क्वायर बचा, y square plus y equals to minus two plus one, तो वो माइनस मैं यहाँ लिख देता हूँ, तो लें जी minus one into x raise to power minus one, so over में लिखेंगे तो वो वन ओवर एक्स हो जाएगी, x raise to power minus two plus one है ना, तो इसे जब मैं ओवर में लेके आऊँगा तो प्लस हो जाएगी, तो प्लस सी, इसे थोड़ा सा रीअरेंज करें तो y square plus y equals to आ गया c minus one over x. तो हमने डिफरेंशियल इक्वेशन ली, उसे सॉल्व किया तो ये हमारे पास रिजल्ट आया, ठीक है, जनरल सोल्यूशन आया इसका। तो इसका ये मतलब हुआ कि ये जो उसने इक्वेशन हमें दी थी वो वाकई ही इसका सोल्यूशन है। अब जैसे हम left hand side right hand side वाले क्वेश्चंस में करते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड को लेके राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव करते हैं या फिर राइट को लेके लेफ्ट के इक्वल प्रूव करते हैं, इसी तरह यहाँ भी हम इस इक्वेशन को लेके अगर ये इक्वेशन बना सकें तो इसका ये मतलब होगा कि ये इसका ये इसका सॉल्यूशन है। तो हम कंसीडर करते हैं इस दफ़ा ये इक्वेशन वाई स्क्वायर, ये इसका दूसरा मेथड है। क्वेश्चन एक दफ़ा यहाँ पर कंप्लीट हो गया, आपकी अपनी चॉइस है आप जिससे इसे सॉल्व करना चाहें। Y square plus y equals to c minus one over x, derivative ले लें तो यहाँ आ जाएगा टू वाई पार पहले, पार में से एक कम, देन फंक्शन का derivative d y by d x plus यहाँ पे d y over d x equals to c का डेरिवेटिव ज़ीरो माइनस ये एक्स ऊपर जाएगा तो x raise to power minus one, तो पार पहले और पार में से एक कम।
यहाँ पे आपके पास d y over d x common बन रहा है, तो two y plus one into d y over d x हो जाएगा। यहाँ टू वाई बचेगा जब d y over d x common लेंगे, और यहाँ वन बचेगा, equals to minus minus plus, तो ये बना x raise to power minus two. जी, तो यहाँ पे अगर मैं इसे यूँ लिखूँ two y plus one into d y over d x equals to, ये x raise to power minus two है, ओवर में लिखेंगे तो ये one over x raise to power two हो जाएगा। ये यहाँ डिवाइड हो रहा है, इसे इस तरफ लाएंगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये बना x square into two y plus one d y over d x equals to one. इस वन को भी आप इस तरफ मूव करवाएंगे तो बन जाएगा x square two y plus one d y over d x minus one equals to zero. इस दफ़ा हमने इस इक्वेशन को सॉल्व किया तो हमारे पास ये रिज़ल्ट आया, ठीक है। तो इसका मतलब ये एक दूसरे का सोल्यूशन है। तो चॉइस आपकी अपनी होगी, चाहे इस इक्वेशन से, अगर इस इक्वेशन से सॉल्व करेंगे तो डेरिवेटिव से, और अगर डिफरेंशियल इक्वेशन से सॉल्व करेंगे तो integration से सॉल्व करेंगे। जी, तो नेक्स्ट मेरे पास क्वेश्चन नंबर टू का फोर्थ पार्ट है, one over x into d y by d x, fourth part one over x d y by d x minus two y equals to zero, minus two y equals to zero. और जो दूसरी इक्वेशन दी है वो है y equals to c e raise to power x square. जी, तो हम इसे integration से ही जो सॉल्व करेंगे, इस इक्वेशन को कंसीडर करते हैं one over x d y over d x minus two y equals to zero. यहाँ पहली जो पहला काम हमने करना है वो है एक्स और वाई को सेपरेट करना, तो ये बन जाएगा one over x d y over d x equals to two y. तो ये एक्स इंटू डी एक्स उधर जाके मल्टीप्लाई होगा और टू वाई इस तरफ ले आएंगे, या जस्ट वाई इधर ले आओ, तो ये हो जाएगा one over y sorry one over y into d y equals to two x into d x. क्योंकि हमने जो डी वाई है इसे न्यूमिरेटर में नहीं लेके जाना या डी एक्स को न्यूमिरेटर में नहीं रखना, तो हमारे पास ये फॉर्म बन गई इसकी one over y into d y by equals to two x into d x.
Integration अप्लाई करें तो ये बन जाएगा one over y d y की integration equals to two side पे एक्स इंटू डी एक्स पे integration. तो one over y d y की integration आपको पता है log nature of y equals to two into x square over two plus c या सी वन कर लो। ये टू से टू कैंसिल, तो बन गया log nature of y equals to x square plus c one. तो यहाँ थोड़ा सा इसे हमने सिंप्लीफाई करना है, तो log nature of y as it is, यहाँ हम वन को अगर कंसीडर करें तो इस वन की जगह लॉग नेचर ऑफ ई लगा सकते हैं। तो लॉग नेचर ऑफ ई और एक्स स्क्वायर मैं यहाँ लिख देता हूँ, बल्कि यूँ करें इसे log nature of e into x square plus c one के साथ भी एक log nature of e into c one कर लें। तो लॉग नेचर ऑफ ई दोनों में आप कॉमन लें तो ये बन जाएगा फिर x square plus c one into log nature of e, इस तरफ लॉग नेचर ऑफ वाई ही चलेगा। अब ये इसका कोफिशिएंट है लोगारिथम का, तो इसका मतलब ये इसकी इंडेक्स में लिखा जा सकता है। तो इसके इसकी इंडेक्स बनाएं तो log nature of e raise to power x square plus c one equals to log nature of y. तो दोनों तरफ आप एंटी लॉग लें तो y इक्वल्स टू आ गया e raise to power x square plus c one, x square plus c one जी। तो इसे हम यूँ भी लिखेंगे y is equals to e raise to power x square into e raise to power c one. अब e raise to power c one बजाते खुद एक कांस्टेंट होगा, तो इसे मैं c का नाम दूं तो ये बन जाएगा y equals to c e raise to power x का स्क्वायर, और ये हमारे पास रिजल्ट सेम वैसा ही आ गया जैसा उसकी डिमांड थी। तो ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू का fourth part. Next question number two का फिफ्थ पार्ट है। यहाँ क्वेश्चन नंबर टू में फिफ्थ पार्ट में कहता है, सॉरी वन का fifth part, d y over d x, fifth part है ये, d y over d x equals to y square plus one, y square plus one divided by e raise to power minus x. एक इक्वेशन ये है और इसका सोल्यूशन जो है वो है y equals to ten e raise to power x plus c तो इसी को हम सॉल्व करेंगे बाय integration. तो ये हो जाएगा फिर d y over d x equals to y square plus one over e raise to power minus x. जी, तो सेपरेट करेंगे y और x को, तो ये बन जाएगा डी वाई ओवर, ये इधर ले आया, one plus y square equals to, ये डी एक्स ऊपर चला जाएगा, d x over e raise to power minus x. ये ओवर में है, इसे जब ऊपर लेके जाएंगे तो ये प्लस हो जाएगा, तो इसे हम यूँ भी लिख सकते हैं one over one plus y square into d y equals to e raise to power x into d x. इस पे आप दोनों तरफ integration अप्लाई करेंगे, यहाँ भी और यहाँ भी। तो इसकी integration आपको पता है one over one plus y square की integration टेन इनवर्स वाई आ जाएगी। तो ये आ गया tan inverse y equals to e raise to power x की integration एज इट इज़ होती है e raise to power x plus आप यहाँ पे सी वन कर लो या सी कर लो जस्ट, ठीक है जी, सी वन की ज़रूरत नहीं है, c e raise to power x plus c. तो ये टेन इनवर्स है, दूसरी तरफ जाएगा तो टेन हो जाएगा, तो y इक्वल्स टू आ जाएगा tan of e raise to power x plus c. तो यही हमने बनानी थी, y equals to tan into e raise to power x plus c. जी, तो इस इसे भी आप जो है बाय यूजिंग डेरिवेटिव्स सॉल्व कर सकते हो। इस इक्वेशन से y का डेरिवेटिव लोगे और इस तरफ tan e raise to power x plus c का डेरिवेटिव लोगे तो ये फॉर्म आपके पास बन जाएगी। तो ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में मज़ीद क्वेश्चंस के साथ हाजिर होंगे। तब तक अपना और चैनल का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।